हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका Uttarakhand GK very easy tricks में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आबकारी प्रवर्तन सिपाही पेपर के बारे में। देखिए दोस्तों, आप लोगों का 10 जनवरी को आबकारी सिपाही और प्रवर्तन सिपाही का एग्जाम हुआ था और काफ़ी सारे लोगों के कमेंट्स आ रहे थे, मुझे पर्सनली मैसेज भी आए, सर इसकी Expected Cutt Off क्या रहेगी, पेपर का लेवल कैसा था और क्या इसकी कट ऑफ जा सकती है। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं पेपर का लेवल कैसा था। देखिए, जो प्रश्न आबकारी प्रवर्तन सिपाही के एग्जाम में पूछे गए थे वह लगभग लगभग 90% जो पेपर था दोस्तों वो आपका जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर थे उत्तराखंड के उन्हीं में से रिपीट हुआ था। ओनली 10% क्वेश्चन ऐसे थे जो कि नए थे और थोड़े से अलग से थे। और जो भी मैक्सिममली इस पेपर में क्वेश्चन पूछे गए थे उत्तराखंड में आपको सभी क्वेश्चन लगभग लगभग परीक्षावाणी किताब में मिल जाएंगे और जीके ल्यूसेंट से आपको डायरेक्टली क्वेश्चन मिल जाएंगे और हिंदी में भी ल्यूसेंट से इसमें काफ़ी सारे क्वेश्चन देखने को मिले थे। देखिए आंसर की में 3 से 4 क्वेश्चनों के रॉन्ग आंसर भी आए हुए हैं, आप उनका ऑब्जेक्शन भेज दीजिएगा, एक परफेक्टली किताब से उनकी पीडीएफ बना के जैसे भी ऑब्जेक्शन करते हैं। और दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं कि पेपर का लेवल तो ईजी टू मॉडरेट था, ईजी टू मॉडरेट यानी कि ईजी ही कहेंगे आप इसे, तो इस वजह से इसकी मेरिट थोड़ा सा हाई रहने के चांसेज हैं। लेकिन दोस्तों इसकी मेरिट हाई रहने के चांसेस तो हैं, लेकिन इसमें एक अच्छी बात आप लोगों के लिए ये है कि अधिकतर जो अभ्यर्थी हैं, करीबन करीब 10 से 15 अभ्यर्थी मेरी पहचान में भी ऐसे हैं जो आबकारी प्रवर्तन सिपाही में भी अच्छा स्कोर कर रहे हैं और इससे पहले उनका हाईकोर्ट में भी चयन हो चुका है। अभी हाईकोर्ट में अच्छा ग्रेड पे है हाईकोर्ट क्लर्क में, तो वो लोग निश्चित ही हाईकोर्ट क्लर्क को ज्वाइन करेंगे और आप लोग के लिए वेटिंग यहाँ पर आ सकती है, जिस वजह से मेरिट में और गिरावट देखने को मिल सकती है। और दूसरी चीज़ अच्छी आप लोगों के लिए इसमें यह है आबकारी प्रवर्तन सिपाही में कि ये जो भर्ती थी वह टोटली फिजिकल पर आधारित थी, फिजिकल पर आधारित थी, जिस वजह से इसमें जो कंपटीशन था वह उतना ज़्यादा नहीं था जितना कि हो सकता था। इस वजह से भी मेरिट में थोड़ा सा आपको सामान्य स्तर की मेरिट इसमें देखने को मिल सकती है। और तीसरी चीज़ दोस्तों इसमें आपको ये भी देखने को मिलेगी कि आबकारी और प्रवर्तन सिपाही का एग्जाम पेपर काफ़ी टाइम बाद भी हुआ, तो जो लोग कंटिन्यू टच में थे उन्हीं का पेपर अच्छा गया है और उनके मार्क्स भी अच्छे बन रहे हैं। तो जो ये मेरिट मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ ये एक मेरा अनुमान है, इसका मतलब बिल्कुल भी ये नहीं है कि मेरिट इतनी ही रहेगी या फिर इससे ज़्यादा जाएगी इससे कम जाएगी। मेरा बस ये एक अनुमान है कि यार इतनी जा सकती है। और ये जो डाटा मैं आपको बता रहा हूँ, ये जितने भी मेरे पास में अभी मार्क्स मिले हैं, जितना भी मुझे स्कोर अभी मिला है लोगों का, उसके आधार पर मैं आपको बताना चाहूँगा और जिस हिसाब से इससे पहले के एग्जाम्स में मेरिट गई हुई है। दोस्तों अगर आप इस पेपर को उठाएंगे और सींचपाल वाले पेपर को उठाएंगे तो लगभग लगभग आपको दोनों पेपरों का जो लेवल है वह सेम रहेगा, सेम मिलेगा और जो कट ऑफ रहेगी वो भी अब सींचपाल लेवल की ही मैं आपको प्रोवाइड कराने की कोशिश करूंगा जितना रह सकता है। सबसे पहले हम बात करते हैं कि सीटें कितनी थी। तीसरी सबसे अच्छी चीज़ जो मैं आपको इसमें बताना चाह रहा हूँ कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं वो जिनका आबकारी भी था और प्रवर्तन भी था, तो आप उन लोगों के लिए उनके दोनों पेपर एक ही हो गया दोस्तों, तो दोनों में उनके मार्क्स अच्छे आ रहे हैं। जैसे कोई 85 प्लस वाला है, 80 प्लस वाला है, तो उनका आबकारी भी है, प्रवर्तन भी है, तो आप वो या तो आबकारी चूज करेंगे या प्रवर्तन चूज करेंगे, और जो भी चूज करेंगे तो नेक्स्ट वाली सीट आपकी खाली हो जाएगी। तो यहाँ से भी आपको थोड़ा बहुत एडवांटेज देखने को मिल सकता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं देखिए जो हमारा था प्रवर्तन सिपाही का। देखिए प्रवर्तन सिपाही में टोटल आपकी 75 पोस्टें हैं। 75 पोस्ट में से 25 पोस्टें आपकी जनरल मेल की हैं, ठीक है, जनरल ओमेल की हैं 14, और general ex R ex army man की है दो, जनरल डीएफएफ की है एक, जनरल उत्तराखंड आंदोलनकारी की है पाँच सीटें। देखिए उत्तराखंड आंदोलनकारी की भी पाँच सीटें हैं यहाँ पे, एससी की नौ सीटें हैं, एससी वोमेन की चार सीटें हैं, एससी एक्स की एक सीट है, एससी उत्तराखंड आंदोलनकारी की एक सीट है, एसटी की तीन सीट है, एसटी वोमेन की एक सीट है, ओबीसी की पाँच सीट है, ओबीसी वोमेन की तीन सीट है और ओबीसी उत्तराखंड आंदोलनकारी की भी यहाँ पे एक सीट है, ठीक है। जनरल उत्तराखंड आंदोलनकारी भी काफ़ी सारे लोग हैं, ठीक है, उनकी कट ऑफ तो काफ़ी सारा ज़्यादा कम जाती है दोस्तों, ठीक है। ये तो था प्रवर्तन का। ऐसी बात करते हैं अगर हम आबकारी सिपाही की, तो आबकारी सिपाही में आपकी टोटल बावन पोस्टें हैं। बावन पोस्ट में से नाइनटीन जो पोस्टें हैं वो आपकी जनरल की है, जनरल मेल, छः पोस्टें जनरल वुमेन की है और जनरल एक्स आर्मी मैन की भी शायद एक या दो पोस्टें हैं जितना भी है। डीएफएफ की दो पोस्ट है, एससी की पाँच पोस्टें हैं, एससी एक्स आर्मी मैन की दो सीट है, एसटी की पाँच पोस्टें हैं, एसटी वोमेन की दो सीटें हैं, ओबीसी की चार सीटें हैं और ओबीसी एक्स आर्मी मैन की एक सीट है। तो ये है आपका टोटल पिचहत्तर और बावन, यानी कि आप ये सोच सकते हैं पाँच दो सात, सात पाँच बारह, एक सौ सत्ताईस पोस्टों पर ये आपकी भर्ती है और एक सौ सत्ताईस लोग इसमें आपके चयनित होने हैं, ठीक है। और करीबन करीब एग्जाम दिया है दोस्तों आपके चौदह हज़ार के आसपास लोगों ने। तो इसी आधार पे मैं आपको एक्सेप्टेड कट ऑफ बता रहा हूँ। इसका मतलब बिल्कुल भी ये नहीं है कि कट ऑफ इतना ही जाएगा दोस्तों, आप इस कट ऑफ में प्लस माइनस टू लेके चल सकते हैं और कट ऑफ दोस्तों इससे भी कम जाने के चांसेस हो सकते हैं, क्योंकि इसमें से जो आधे से ज़्यादा लोग हैं वह पहले सेलेक्ट हो चुके हैं अलग अलग विभागों में और अलग अलग पदों पर। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों जनरल मेल। तो जनरल मेल की जो अनुमानित कट ऑफ मैं आपको बताऊंगा तो वो होगी दोस्तों आपकी 80 प्लस माइनस टू, 80 प्लस माइनस टू यानी कि 78 से लेकर आप 82 तक मान सकते हैं। क्यों? क्योंकि काफ़ी सारे कैंडिडेट ने 80 प्लस स्कोर किया हुआ है, काफ़ी सारे कैंडिडेट ने दोस्तों 80 प्लस स्कोर यहाँ पर किया हुआ है। मैं अगर खुद आपको बताऊं तो मैंने भी करीबन करीब 20 से 25 स्टूडेंट्स ऐसे देख लिए हैं जिन्होंने 80 प्लस स्कोर किया हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 80 प्लस माइनस टू आप यहाँ पे कर सकते हैं, यानी कि 82, 84 अगर आपके हैं तो आप बिल्कुल सेफ रहेंगे, ठीक है। बाकी जनरल फीमेल की अगर आप बात करें तो 72 प्लस माइनस टू आप यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है, जनरल फीमेल की, क्योंकि जनरल फीमेल की भी सीटें अच्छी है। और जनरल फीमेल में वैसे भी आप लोगों ने देखा होगा कि मेल और फीमेल में कट ऑफ में काफ़ी ज़्यादा वेरिएशन रहता है और काफ़ी डिफरेंस देखने को हमें मिलता है, ठीक है, क्योंकि जनरल फीमेल का अपना हॉरिजॉन्टल कोटा है, उसे कोई भी कट नहीं कर सकता है। इसी प्रकार से हम बात करें ओबीसी मेल, तो ओबीसी मेल दोस्तों आप 78 प्लस माइनस टू कर सकते हैं ओबीसी मेल को, OBC female 71 plus minus two आप देख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये जो फीमेल्स के हैं उनके, उनके उतने ज़्यादा मार्क्स देखने को अभी नहीं मिले हैं, ठीक है। इससे भी कम जा सकती है कट ऑफ, मैं आपको कह रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोगों का हाईकोर्ट में चयन हो चुका है, वो वेटिंग जब भी आएगी तो आप लोगों को उसका निश्चित ही फायदा देखने को मिलेगा। इसी प्रकार से अगर हम बात करें दोस्तों एससी मेल, तो एससी मेल अगर आप हैं तो आपके 75 प्लस माइनस टू तक आपके चांसेज है, 75 प्लस माइनस टू यानी कि 73, 72 तक भी दोस्तों एससी मेल में आपके चांसेज बन सकते हैं। ऐसी एससी फीमेल की बात करें तो 65 प्लस माइनस टू और एससी फीमेल की तो और भी कम जा सकती है, क्योंकि हमने देखा है बहुत सारे एग्जाम्स हमने ऐसे देखे हुए हैं जहाँ पे एससी फीमेल्स की कट ऑफ बिल्कुल लोअर लेवल पे जाती है, 55 तक चले जाती है, 50 तक चले जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर पेपर का लेवल अगर, अगर हम ईजी टू मॉडरेट भी मान के चलें तो आप 60 या 60 इसके आसपास में मान सकते हैं, ठीक है, ओ एस सी फीमेल का, ठीक है। ऐसे एस टी मेल भी आप 76 प्लस माइनस टू तक जा सकते हैं या 74 प्लस माइनस टू तक जा सकते हैं दोस्तों अप्रोक्सीमेटली, ठीक है। और एस टी फीमेल की बात करें तो वो भी 66 या अराउंड 60, तो इसके अराउंड आप मान सकते हैं, ठीक है। इसी के साथ साथ बात करें दोस्तों जो हमारे अदर्स रहते हैं, जैसे कि उत्तराखंड आंदोलनकारी, एक्स आर्मी मैन, जितने भी एक्स आर्मी मैन है तो एक्स आर्मी मैन की आप ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों 55 प्लस में अगर आपका स्कोर है तो आप अपने आप को सेफ समझ सकते हैं, ठीक है। ऐसे देखिए एक्स आर्मी मैन की भी अलग अलग कैटेगरी होती है, तो जनरल में थोड़ा सा ज़्यादा जाएगी, ओबीसी में थोड़ा कम जाएगी, एससी में थोड़ा सा हमारी उससे भी कम जाने के चांसेज है, ठीक है। इसी प्रकार से आगे जो हमारे डीएफएफ वाले स्टूडेंट्स रहते हैं या फिर उत्तराखंड आंदोलनकारी वाले स्टूडेंट हैं, उनकी भी दोस्तों मेरिट इससे कम ही रहेगी। जैसे जनरल की अगर मैं आपको 80 के अराउंड बता रहा हूँ तो अगर आप उत्तराखंड आंदोलनकारी हैं तो आप ये मान के चलिए कि आप 70 प्लस स्कोर में आप बिल्कुल सेफ है, आपका एक अच्छा स्कोर है वो, ठीक है। अगर आप ओबीसी से आंदोलनकारी हैं तो आपको और कम नंबर में आपका स्कोर अच्छा हो सकता है। तो ये थोड़ा सा कोटे का आपको एक फायदा मिलता है। और यह है दोस्तों अनुमानित कट ऑफ, आप देख सकते हैं। बाकी अदर्स आप जो भी है तो अगर आपका 50 प्लस है तो आप अपने आप को सेफ समझ सकते हैं। और देखिए दोस्तों एग्जैक्टली मैं ये नहीं कह, कह सकता हूँ कि यही मेरिट रहेगी, बस ये मेरा एक अनुमान है, मेरे को जो आंकड़े प्राप्त हुए उसके आधार पर मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि आपकी मेरिट ये रह सकती है। इसमें अप भी हो सकता है, डाउन भी हो सकता है, लेकिन अप्रोक्सीमेटली अगर आप इतना है तो आप अपने आप को सेफ समझ सकते हैं, अपने आप को एक सेफ क्राइटेरिया में आप डाल सकते हैं। जनरल मेल 80 प्लस, ठीक है, जनरल फीमेल 72 प्लस माइनस टू का आप यहाँ पे वेरिएशन लेते हुए चलिएगा और निश्चित ही आपको कट ऑफ इसी के अराउंड देखने को मिलेगी, क्योंकि प्रीवियसली जो भी हमारे एग्जाम हुए हैं उनका लेवल बहुत हार्ड था, तो वो 70, 68, 65 तक ऐसे वो मेरिट रुक जाती थी, लेकिन अभी पेपर थोड़ा सा ईजी आ गया। पुराने पैटर्न 2016 की ये भर्ती थी तो आयोग ने पेपर भी 2016 के अकॉर्डिंग ही बनाया हुआ है और उसी के आधार पर मैं आपको यहाँ पे अनुमानित कट ऑफ बता रहा हूँ। तो आपके इतने के आसपास लमसम मार्क्स हैं तो आप अपने आप को सेफ समझ सकते हैं। इसी के साथ साथ आप कमेंट बॉक्स में अपने मार्क्स भी लिख सकते हैं दोस्तों, आपको निश्चित ही वहाँ से भी थोड़ा क्राइटेरिया देखने को मिल जाएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों। Thank you, thanks for watching video, see you next time.